नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel our village 2.0 में। तो आज हम फिर से एक नए ब्लॉग के साथ हाजिर हैं। तो आज हम बताने वाले हैं कि Column में जो छड़ ज्वाइंट करते हैं तो किस तरह का ज्वाइंट होना चाहिए। तो देख लीजिए दोस्तों, ये जो ज्वाइंट है, इस तरह का ज्वाइंट जो है आप घर अगर बनाते हैं तो कभी नहीं दीजिएगा। और जो गलती कर चुके हैं तो कर दिए हैं, लेकिन आगे से ही गलती मत कीजिएगा। तो इस तरह का जो ज्वाइंट है, अगर किसी कारण से अगर फेल होता है मेरा Column तो इसी ज्वाइंट से फेल होता है। तो इसके लिए जो है देख लीजिए कि मेरा जो है Column किस तरह से फेल हुआ है। देख लीजिए, आपको पिक सामने दिखाई देता होगा फेल का। तो इस तरह का गलती ना करें। तो कैसे सुधारना है, इसके लिए जो है आपको क्या करना है।
चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक।
तो देख लीजिए दोस्तों, तो Column में जो है बार का जो है ज्वाइंट जो देंगे तीन तरह का होता है। पहला होता है कपलिंग, दूसरा होता है Lapping, तीसरा होता है Welding. तो Welding जो होता है, इसके लिए कौन सा जो है ज्वाइंट आपको करना है, कौन सा आपका सही होगा, इसके लिए आपको एक एक करके जो है इसके बारे में समझाते हैं और दिखाते हैं कि क्यों कौन सा गलत है, कौन सा सही है, कौन सा क्या है, इसके बारे में आपको एक एक करके समझाते हैं। पहला जो है मेरा देख लीजिए वेल्ड ज्वाइंट जो होता है, वेल्ड ज्वाइंट के बारे में बताते हैं। तो वेल्ड ज्वाइंट जो है क्यों नहीं करना चाहिए मकान में, ये क्यों नहीं अच्छा है। तो वेल्ड ज्वाइंट जो होता है, तो सबसे पहले वेल्ड करने के वक्त समय वो जो है छड़ को जो है बहुत हीट कर देता है, गर्म कर देता है। और उससे क्या होता है, हमारे छड़ का जो है स्ट्रेंथ कैपेसिटी जो है घट जाता है। और बकलिंग का जो चांस रहता है उसी स्थान से, वेल्ड स्थान से ही जो है बकलिंग का मेरा चांस बना रहता है। तो इसीलिए जो हमें जो है वेल्ड ज्वाइंट जो है नहीं करना चाहिए। तो आपको अच्छा से मालूम हो गया होगा कि वेल्ड ज्वाइंट क्यों नहीं करना चाहिए। तो आगे अब बताएंगे आपको कि Lapping, Lapping के बारे में बताते हैं। तो देख लीजिए दोस्तों, ये Lapping है। तो Lapping जो होता है छः आठ दस बारह लगभग बीस एम एम तक वार जो होता है उसमें Lapping दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये जो Lapping जो होता है अच्छा होता है और सस्ता भी होता है। तो Lapping जो है, Lapping में क्या करते हैं, लैप जो देना चाहिए नीचे वाला वार में देना चाहिए या ऊपर वाला में। तो देख लीजिए दोस्तों, वो बीम जो देते हैं, बीम हम क्यों देते हैं, यानी Column हम क्यों देते हैं। Column देते हैं मेरा जो रूप का जो है लोड जो है नीचे सॉइल में ट्रांसफ़र हो, तो उसके कारण तो मेरा जो है ऊपर से जो लोड होगा तो नीचे वाला बार में सही से ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो हम जो है इसके लिए जो है क्या करना है, तो ऊपर जो है ऊपर पे ही ऊपर वाला बार जो है वहीं पे Lapping बनाएंगे। तो Lapping जो होता है, Lapping के लिए जो होता है क्या करना है, दोनों छड़ के डाया को कैलकुलेट करना है। उसके बाद जो है जितना होगा वो जो हमारा Lapping डिस्टेंस होता है देंगे, लगभग मिला जुला करके छत सोलह बारह एम एम के वार में लगभग जो है छत्तीस डाया जो है Lapping देते हैं। तो इसके बारे में आप बताते हैं आपको। तो देख लीजिए दोस्तों, अब कपलिंग हो गया। तो कपलिंग में क्या होता है, वार में थ्रेड किया जाता है जिसको मेल थ्रेड बोलते हैं, और सॉकेट के अंदर जो रहता है उसको फीमेल थ्रेड बोलते हैं। यह जो है सॉकेट जो है आपका ये बना होता है, कॉपर का भी बना होता है, स्टील का भी बना होता है। तो देख लीजिए ये कपलिंग जो है ये ट्वेंटी एम एम डाया वाला वार से जो है एभव में देना जो है सही रहेगा, क्योंकि सस्ता पड़ता है। तो सस्ता पड़ता है इसीलिए कपलिंग दे, दे देते हैं और अच्छा भी होता है। लेकिन हमारे I S code के हिसाब से जो है Lapping जो होता है सबसे बेस्ट जॉइंट बोला जाता है। तो हम भी रिकमेंड करेंगे I S code के अनुसार कि Lapping जॉइंट दें। और जनरली मकान में जो है यूज जो करते हैं बीस एम एम डाया तक ही करते हैं, इसीलिए Lapping देना ज़रूरी है, ना कि साधारण से वार को बांध दे। इससे क्या होगा कि आपका जो है Column का जॉइंट जो है सही तरीका से नहीं पकड़ेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो लेकर के अगले दिन। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।